हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब के ऑफिशियल चैनल पे exam concept में। इस सीरीज में हम एनवीएस जो इंग्लिश पीजीटी है इसके Question Paper 2014 पर डिस्कस कर रहे हैं, जिसके पार्ट वन में अगर हम देखें, पार्ट वन में हम लोगों ने टोटल पचपन क्वेश्चन कवर किया था। अस्सी में से पचपन क्वेश्चन को हम लोगों ने डिस्कस कर चुके थे और इसके आगे पचपन के आगे पचपन से अस्सी तक यानी जितने भी क्वेश्चन हैं ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन को हम लोग इसमें डिस्कस करेंगे, जिससे कि ये कब पूरा ये पूरा हो जाए यह सीरीज जो N V S P G T English की। इसके अलावा भी NVS PGT के जितने पुराने पेपर हैं दो हज़ार दस वाले और दो हज़ार सोलह वाले भी उसके कार्य चल रहा है, जैसे ही पेपर आ जा रहे हैं हमारे पास उसको भी हम इस पर डालने का प्रयास करेंगे। अगर इस पेपर को या हमारे पास इसकी पीडीएफ में भी यह पेपर उपलब्ध है, या पेपर आपको पीडीएफ में लेने के लिए बस आपको एक मैसेज करना है हमारे whatsapp नंबर पे, लिखना है Join English PGT, ठीक, ये मैसेज भी आपको भेज देना है हमारे नंबर पे, जो नंबर है आपका 7007354360 पे आपको सेंड कर देना है, जिससे कि वहाँ पे आपको पीडीएफ की प्रोफाइल फाइल में प्राप्त करा दी जाएगी। ठीक, ये वीडियो और इस वीडियो को आप लोग को कैसे सीरीज लग रही है आप लोग को अपने कमेंट बॉक्स में बताएं। अगर आपको कोई क्वेरीज हो, कोई रिक्वायरमेंट हो तो भी बताएं, उसको हम जल्द से जल्द लाने की कोशिश करेंगे। और इसको आपको पीडीएफ कैसे मिलेगी इसकी लिंक पूरी जानकारी आपको हमारे लिंक में डिस्क्रिप्शन में इस वीडियो को मिल जाएगी, जिससे आपको कोई असुविधा न हो पीडीएफ प्राप्त करने के लिए। ठीक, इस अब आइए आज के क्वेश्चन 55 के आगे चलते हैं, बचे हुए क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। देखिए, अगर बचे हुए क्वेश्चन को अगर हम देखें तो इसमें हम लोगों ने पढ़ लिया था फिफ्टी फाइव, 55 तक कि concept of archaic writing is develop by Jacques Derrida ने डेवलप किया था। यहाँ तक हमारा कवर हो गया था पार्ट वन में। ठीक, पार्ट वन में इसको हम लोगों ने कवर कर लिया था। अब इसके आगे देखेंगे, देखिए इसके आगे अब 56 से बात करें, table talk is the collection of essay. जो टेबल टॉक है एक कलेक्शन ऑफ एसे है, यह किसके द्वारा लिखी गई है? विलियम हेजलिट, यानी ऑप्शन ए सही हमारा हो जाएगा इसका, विलियम हेजलिट ऑप्शन ए हमारा सही है। ठीक, अब इसके अलावा अगर देखें 57 बात करें, doctor Johnson's a dictionary of English language was published in the year, published in the year कब पब्लिश्ड की गई थी? इसका ऑप्शन सी हो जाएगा, 1755 में इनकी डिक्शनरी पब्लिश्ड होती है। ठीक, आइए 58 पर देखें, William Lowman is a character. William Lowman का जो करेक्टर है किस में आया हुआ है? तो इसका डेथ ऑफ ए सेल्समैन में यह करेक्टर आया हुआ है। काफ़ी जॉली नेचर का करेक्टर आता है, यह काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ठीक, अब, अब आगे देखते हैं 59 पे अगर बात करें, which of the following play was written by Samuel Beckett. कौन सा प्ले सैमुअल बकेट द्वारा लिखा गया है? इसमें end game, A doll house, Volpone, Mother Courage and her children. तो इसमें जो सैमुअल बेकेट की रचना है वो ऑप्शन ए सही हो जाएगा, एंड गेम। ठीक, आइए सिक्सटी नंबर क्वेश्चन पर बात करें, साठ नंबर पर, who wrote the tiger does not proclaim its tigeritude. ठीक, तो इस वाले में किसने कहा है? तो इसके लिए आपको होल सोलंकिया ने, सोयंका ने कहा है, होल सोयंका ने यह अपनी बात कही है। ठीक, अब सिक्सटी वन पे देखते हैं क्या क्वेश्चन है। Did he who made, did he who made and lamb made thee appear in poem. यह लाइन, एक लाइन दी गई है, did he who made lamb made thee, यह लाइन दी गई है, यह लाइन किसकी है ये पूछ रहा है इसमें। ये पहला ऑप्शन चिमनी स्वेपर लंदन, और दो ऑप्शन आपको नीचे मिल जाएंगे, द टाइगर एंड इंट्रोडक्शन। तो यह लाइन है द टाइगर की। ठीक, इसको आप देख लीजिए, यानी ऑप्शन सही सी आपका सही हो जाएगा। सिक्सटी टू पे बात करें, in his foreword to Kanthapura Raja Rao describe Kanthapura as, foreword को कांथापुरा को राजा राव ने कैसे डिस्क्राइब किया है? अब इसको इन्होंने हमारा यह लेजेंड प्लेस सतल पुराना, ठीक, यानी ऑप्शन डी हमारा सही आंसर हो जाएगा। सिक्सटी थ्री पे बात करें अगर, who among the following was not the member of group university wit, university wit के कौन मेंबर नहीं रहते हैं? एक क्वेश्चन बहुत फेमस है, कई बार आपको यूजीसी में मिलेगा, यूजीसी में, पीजीटी में और टीजीटी में कई बार पूछा गया, केवीएस में भी ये क्वेश्चन कई कई बार पूछा जा चुका है, यानी मस्ट इंपॉर्टेंट करेक्टर, इसको ध्यान दीजिएगा आप लोग। ठीक, तो इसमें कह रहा है कौन से राइटर हैं कि जो यूनिवर्सिटी विट ग्रुप में नहीं थे। तो इसमें देखिए थॉमस नैश ए थे, क्रिस्टोफर मार्लो भी थे, जॉर्ज पेले भी थे, यानी ऑप्शन ए बेन जॉनसन हमारे यूनिवर्सिटी विट के राइटर नहीं है। ठीक, सिक्सटी थ्री का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, बेन जॉनसन। ठीक, इसके आगे देखते हैं sixty four, the great Gatsby, ठीक, इज रिटन बाय, किसके द्वारा द ग्रेट गेट्सबी लिखी गई है? तो इसके लिए Saul Bellow, F Scott Fitzgerald, John Updike and D S Lawrence. तो इसका ऑप्शन हो जाएगा एफ स्कॉट के द्वारा यह लिखी गई, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक, देखिए क्वेश्चन का लेवल जो इसमें एनबीएस में पूछा जा रहा है कि स्टैंडर्ड लेवल का क्वेश्चन आपके सामने देखने को मिल रहा है। ठीक, कहीं ना कहीं ये यूजीसी नेट लेवल का मुझे तो लग रहा है, आप लोग बताएं आप कैसा लग रहा है। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही हो तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर इसे बताएं और इसे वीडियो को लाइक कर दें। अगर आप किसको इसे Pdf फ़ाइल अगर आपको चाहिए तो आप हमें मैसेज कर दीजिए, ज्वाइंट, Join English PGT लिख के आपको भेजना है seven zero zero seven three five four three six zero पर मैसेज करना है, जहां आपको इसकी Pdf फ़ाइल प्राप्त हो जाएगी। तेरह पन्नों की Pdf है पूरी, जिसमें आपको इसको प्रिंट आउट करा के रख सकते हैं। इसके अलावा आपको वहाँ पे एक ग्रुप में जोड़ दिया जाएगा, एनवीएस ग्रुप में जो होगा पीजीटी के, वो आपको वहाँ पे डिस्कशन और सारी चीज़ें वहाँ पे अवेलेबल करा दी जाएगी। आइए आगे चलते हैं।
सिक्सटी सिक्स पे अगर बात करें, which of the following feminist critic use the term gynocriticism for the first time. जो गाइनोक्रिटिसिज्म टर्म रहा है इसको कौन से फेमिनिस्ट क्रिटिक पहली बार यूज करते हैं, फेमिनिस्ट क्रिटिक, ठीक। तो इसका हो जाएगा एलियन सो वाल्टर, ठीक, एलिन सो वाल्टर इसको फर्स्ट टाइम यूज करते हैं, ठीक। सिक्सटी सेवन देखते हैं, anagnosis, anagnosis is a term use by Aristotle is order to describe. देखिए परिपीटिया, एनाग्नोसिस काफ़ी इंपॉर्टेंट टर्म होते हैं, ये कई बार कई एग्जामों में पूछे गए हैं, ठीक। इसको आप परिपीटिया और इसको देख लीजिएगा। The moment discovered by the protagonist, the reversal of fortune, और दो ऑप्शन देख लेते हैं, the happy revolution of the poet, the convergence of main plot and sub plot. इसका ऑप्शन ए हो जाएगा। एनाग्नोसिस का मतलब होता है a moment of discover by protagonist, protagonist जिसमें अपने आप को डिस्कवर करता है, इसे एनाग्नोसिस कहते हैं, ठीक। अब आइए सिक्सटी एट पे देखते हैं। Only connect is epigraph to a novel. Only collect एक एपिग्राफ ऑफ नॉवेल है, वो कौन लिखा है? By option B E M Forster, ठीक, ई एम फोस्टर, इसको देख लीजिएगा आप लोग। सिक्सटी नाइन बात करें, which of the following novel makes inter intertextual reference of Jane Eyre. Jane Eyre से कौन नॉवेल इंटरटेक्सचुअल रेफरेंस कहीं ना कहीं प्राप्त करता है? इसका ऑप्शन नंबर सी होगा wide Sargasso sea, Sargasso, wide Sargasso sea इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी बात करें, J M Coetzee Foe is a post modern retelling of. J M Coetzee की Foe is a post modern retelling of रहती है रॉबिन्सन क्रूसो की। ऑप्शन नंबर डी हमारा सही हो जाएगा, ठीक। अब आइए सेवेंटी वन में, the apprentice, the apprentice is written by Arun Joshi. Arun Joshi के द्वारा अप्रेंटिस लिखी गई है, द अप्रेंटिस, ठीक। अच्छा सिक्सटी टू में देखिए, Sheridan's first play was, Sheridan जो होते हैं उनका फर्स्ट प्ले होता है द राइवल्स, द राइवल्स, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। शेरिडन का फर्स्ट वर्क द राइवल्स है, ठीक। The term campus novel, campus novel associated with किसके द्वारा है? ग्राहम ग्रीन, विलियम गॉल्डिंग, दो ऑप्शन नीचे मिल जाएंगे, मार्गरेट ड्रेबल और किंग्सले एमी। तो यह कैंपस नोवेल है किंग्सले एम्स के द्वारा एसोसिएटेड किया गया है, ठीक। अब देखिए सेवेंटी फोर करें, the line I am no Prince Hamlet nor was meant to be appear in T S Eliot. ये जो लाइन है I am not Prince Hamlet nor was meant to be, यह टी एस एलियट की किस वर्क में आई है? The love song of Jeffrey Profrock में यह लाइन आई हुई है, ठीक। काफ़ी इंपॉर्टेंट लाइन है ये, इसको देख लीजिए। सेवेंटी फाइव पर देखें, Bhosla is a character, Bhosla is a character in the play किस में है? वेबस्टर में, ठीक।
The play, the play Dance of the Forest written by, Dance of the Forest Wole Soyinka के द्वारा लिखा गया है। ठीक, 77 पे अगर बात करें तो है who among the following popularise the expression the two culture, the two culture C P Shaw इसका हो जाएगा। ठीक, bliss was in the down to life but to be young was very heaven, यह विलियम वर्ड्सवर्थ की लाइन है फ्रेंच रिवोल्यूशन की, काफ़ी इंपॉर्टेंट है यूजीसी में और नेट में, टीजीटी में, पीजीटी में। ये मतलब ये मत पूछिए कहाँ पूछी नहीं गई, हर जगह ये लाइन कहीं ना कहीं आई हुई है। ठीक, तो इसका हो जाएगा विलियम वर्ड्सवर्थ की फेमस लाइन है फ्रेंच रिवोल्यूशन पोएम से। In the Waste Land Eliot use the expression il miglior fabbro refers to, ये तो पता ही होगा इजरा पाउंड इसका आंसर हो जाएगा। आंसर देख लेते हैं नीचे, ऑप्शन बी, ऑप्शन बी यानी इसका इजरा पाउंड हो जाएगा ना, डब्ल्यू इट्स के लिए है ना सलबिया पाथ के लिए ना ऑर्डन के लिए, इनके लिए है ही नहीं, तो ये तीनों ऑप्शन हमारे गलत हो जाएंगे। इजरा पाउंड ही उसको डेडिकेट भी किया था। अब हमारा अस्सी नंबर क्वेश्चन लास्ट है, stream of consciousness is derived from written of. देखिए इसका अधिकतर लोग जब एग्जाम हुआ तो इसका जेम्स जॉयस मार के चले आएंगे थे, लेकिन नहीं, इसका जेम्स जॉयस गलत आंसर है। जो स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस टर्म है ये विलियम जेम्स ने सबसे पहले दिया था, और जो जेम्स जॉयस हैं इसको आगे ले चल के इसके इसको आगे बढ़ाएं स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस के portrait of artist young man में इन्होंने इसको यूज किया है the stream of consciousness technique को। अब कभी-कभी ये भी पूछ लेता है कि what is stream of consciousness, तो आपको पता रहना चाहिए ये unbreakable thinking of mind where the writer go through point to point. तो एक सोच में ही सोच पे जब आप जाने लगें तो वह स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस की होती है। ठीक, तो यह हमारा अस्सी क्वेश्चन का सेट रहा, अस्सी क्वेश्चन का सेट रहा जिसमें हमने दो हज़ार चौदह के पीजीटी के पेपर के बारे में डिस्कस किया। आप लोग बताएं आपको ये सीरीज कैसे लग रही है, अगर अच्छी लगेगी तो मैं दो हज़ार सोलह सत्रह के जितने सोलह और दस के जो भी एनवीएस के एग्जाम हुए हैं पीजीटी के स्पेशली उसके भी लाऊंगा और टीजीटी के लिए भी लाने वाला हूं। ठीक, ये आप कमेंट बॉक्स में बताइए आपको वीडियो कैसे लगी। ओके, और इसकी Pdf फ़ाइल चाहिए तो इसकी डिस्क्रिप्शन में आपको मैं दे दूंगा कैसे आपको Pdf फ़ाइल मिल सकती है, वहाँ से आप लोग उसे डाउनलोड कर सकते हैं, आपको Pdf फ़ाइल प्रोवाइड करा दी जाएगी। ठीक, ये रहा आज का पूरा वीडियो। ओके, आप ज़रूर बताइए आपको कैसा लगा ये सीरीज। हमने पचपन क्वेश्चन के आगे डिस्कस किया, बाकी इसके पार्ट वन में हमने डिस्कस कर दिया। वो वीडियो अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो प्ले लिस्ट में पड़ा होगा, आप लोग जाके उसे देख लीजिएगा। Okay, thanks you once again.